गर्ल्स, जो फार्मूला आपके सामने लिखा हुआ है इससे आप सब फेमिलियर हो, आपने इसको अपने न्यूमेरिकल्स में यूज़ किया अपनी अमाउंट्स को कैलकुलेट करने के लिए। जब आपको प्रेजेंट वैल्यू गिवन होती है, आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन होता है, आपको नंबर ऑफ शेयर्स गिवन होते हैं, तो आप अपनी फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हो। अब गर्ल्स ऐसा भी तो पॉसिबल है कि वो आपको फ्यूचर वैल्यू दे दे, प्रेजेंट वैल्यू भी दे दे, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दे दे, लेकिन नंबर ऑफ जो टाइम पीरियड है वो ना बताए कि कितना टाइम पीरियड है। मतलब फॉर एग्जांपल वो आपको कहता है कि आज डॉलर जो है, जो डॉलर वन के इक्वल है, आज से कितने साल बाद ये डॉलर टू के इक्वल होगा, मतलब आज का एक डॉलर कितने साल बाद दो डॉलर्स के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो वो नंबर ऑफ टाइम तो हमें नहीं पता, उस केस में हम क्या करेंगे? उस केस में भी हम यही फार्मूला यूज़ करेंगे। आपको ये पता है, ये जनरल प्रिंसिपल है मैथ्स का कि अगर किसी भी फार्मूला में आपको सारी अमाउंट्स गिवन है और किसी एक चीज़ की अमाउंट गिवन नहीं है तो आप उसको कैलकुलेट कर सकते हो, चाहे वो इक्वेशन के इस साइड पे है, चाहे वो इक्वेशन के इस साइड पे है, आप उसकी अमाउंट को कैलकुलेट कर सकते हो। तो सबसे पहले जो मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ, जो हमारा आज का टॉपिक जो मैं आपको समझाऊंगी वो है हाउ टू कैलकुलेट एन। जब आपके पास ये फार्मूला गिवन हो तो आप एन की वैल्यू को कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, आज का हमारा वही टॉपिक है, हाउ टू कैलकुलेट एन। अब आप करोगे क्या, इसी फार्मूला को यूज़ करोगे और आपकी एन की वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हो। पहले तो फार्मूला को हम जो है वो सॉल्व करते हैं। आपको पता है कि ये जो प्रेजेंट वैल्यू है यहाँ पर इस फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई हो रही है, जो चीज़ इक्वेशन के एक साइड पे मल्टीप्लाई हो दूसरी साइड पे जाकर डिवाइड हो जाती है। मैं इस साइड पे ऐसे ही लिखूँगी कि, अ, जो फ्यूचर वैल्यू है वो डिवाइड होगी आपके सामने, future value divided by present value, ये इस साइड पे आ गया। फैक्टर का जो दूसरा हिस्सा है वो उसी साइड पे रहेगा इक्वेशन के, one plus R raise to power N. अब हम क्या करेंगे, जो भी अमाउंट्स हमें गिवन होंगी फ्यूचर और प्रेजेंट वैल्यू की, उनको आपस में डिवाइड कर देंगे, हमारा एक आंसर बन जाएगा। जो आर है वो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपको गिवन है, उसको वन में ऐड करोगे तो वो भी वन पॉइंट समथिंग जो भी है वो आ जाएगा। अब हम इसको मज़ीद सॉल्व नहीं कर सकते, कैसे सॉल्व करेंगे उसके लिए आपको भी बताती हूँ। आपको ये चीज़ पता होना चाहिए, ये मैथ का एक फार्मूला है, मैथ की एक जो है जनरल, अ, जो है टर्मिनोलॉजी है कि जब भी अगर कोई चीज़ पावर में है और आप उसको पहले लेकर आना चाहते हो या फिर इस पावर को ख़त्म करना चाहते हो तो आप लॉग को यूज़ करते हो। लॉग को, ठीक है, लॉग का आपने सुना होगा, आप में से काफ़ी लोगों ने इसको इम्प्लीमेंट भी किया होगा, मैथ्स में आप करते आते हो। लॉग को हम यूज़ करते हैं। लॉग जब आप किसी भी इक्वेशन के साथ लगा देते हो तो फिर जो इसकी जो पावर होती है वो पहले आ जाती है, वो आपके लिए सॉल्व करना आसान होता है। तो जब भी हम कैलकुलेट करने लगेंगे इस फॉर्मूला से एन की वैल्यू, हम लॉग को यूज़ करेंगे।
आप ये लिखोगे taking log log on both sides और लॉग लेने के बाद आपकी जो ये वाली इक्वेशन है वो कुछ ऐसी बन जाएगी। लॉग है future value divided by present value, वो वाली अमाउंट जो डिवाइड करने के बाद आएगी आप उसका लॉग लोगे, इक्वल टू के जो एन है लॉग लेने के बाद इस इक्वेशन से पहले आ जाएगा, आप लिखोगे एन लॉग और जो ये आपका टर्मिनोलॉजी है एज it is, ठीक है। और उसके बाद आपके लिए सॉल्व करना आसान हो जाएगा। आपके कैलकुलेटर पे लॉग का बटन है, लॉग लेके आप इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करोगे, लॉग लेके आप इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेगी, क्योंकि जो लॉग लेने के बाद अमाउंट आएगी वो एन से मल्टीप्लाई हो रही है, इस साइड पे आएगी तो डिवाइड हो जाएगी, तो आपके नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे कैलकुलेट, ठीक है। ये तो आपके एन के लिए था। नेक्स्ट हम देखते हैं अगर आपको किसी न्यूमेरिकल में आर की वैल्यू गिवन ना हो तो, ठीक है, ऐसा भी तो पॉसिबल है ना। अब अगर किसी भी न्यूमेरिकल में आपको फ्यूचर वैल्यू गिवन है, प्रेजेंट वैल्यू गिवन है, नंबर ऑफ टाइम जो है वो गिवन है, लेकिन आपको ये नहीं बताया गया कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, तो आप रेट ऑफ इंटरेस्ट को भी कैलकुलेट कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे करोगे? जैसे अभी हमने मैंने आपको बताया था कि जो है यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है, उस साइड पे जाकर डिवाइड हो सकती है, हम वही करेंगे। ये देखें फ्यूचर वैल्यू है डिवाइडेड बाय प्रेजेंट वैल्यू है, और इक्वेशन के उस साइड पे आपके पास जो है वो वैसे ही आएगा जैसे आपका ये फैक्टर है one plus R raise to power N. अब नेक्स्ट जो है आप इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, इस इन दोनों टर्म्स को तो डिवाइड कर दोगे आपस में, फ्यूचर वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू को डिवाइड करोगे, आपका सॉल्व होके एक आंसर आ जाएगा। आर आपके पास नहीं है, नंबर ऑफ ईयर्स हैं, तो पावर आप तब ही ले सकते हो जब अंदर वाली इक्वेशन सॉल्व हुई हो। आप पावर तब तक नहीं ले सकते जब अंदर का सॉल्व ना हुआ हो। तो गर्ल्स आपको ये चीज़ पता है, आपको ये पता होगा कि अगर जो है ये जो लिखा हुआ है मैंने, इसको कहते हैं स्क्वायर रूट। इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकती हूँ ना, फोर स्क्वायर, दोनों का आंसर तो सेम ही आएगा ना, दोनों ये सेम होते हैं, ठीक है। जो स्क्वायर रूट होता है ना वो आपका इस चीज़ के इक्वल होता है। अब किसी भी चीज़ के स्क्वायर रूट को ख़त्म करने के पहले तो हम क्या करते होते हैं, इसका स्क्वायर ले लेते हैं, ये इसे कट ऑफ हो जाता है, ऐसा ही है ना। अब यहाँ पर जो स्क्वायर रूट वाला काम है और हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपका जो है कट ऑफ हो जाता है। वही चीज़ अब हमने जो है अपने इस वाली इक्वेशन में यूज़ करनी है आर की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए। कैसे करेंगे अभी बताती हूँ आपको। आप यहाँ पर मेंशन करोगे कि हम दोनों साइड्स को वन डिवाइडेड बाय एन के साथ क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। मतलब यहाँ आप ये लिख सकते हो taking one divided by ninth power on both sides. दोबारा रिपीट कर देती हूँ, taking one over nth power on both side. N मतलब जितने आपको नंबर ऑफ ईयर्स आपके न्यूमेरिकल में गिवन होंगे, आप इसको वन के साथ डिवाइड करोगे और इसकी इस इक्वेशन की दोनों साइड पे उसकी क्या ले लोगे, पावर ले लोगे, ठीक है। मतलब यहाँ पर तो एन जो है वो ऑलरेडी था ना आपका, अब हमने जब दोनों को one divided by nth power ली, दो पावर्स हो गई, आपको पता है दो पावर्स हो तो वो आपस में क्या हो जाती हैं, मल्टीप्लाई। जब हम इसकी दोबारा पावर लेंगे तो ये आएगा n multiplied by one over n.
और इस साइड पे भी वन ओवर एन के साथ जो है हम इसकी क्या ले लेंगे, पावर ले लेंगे, ठीक है। ये फार्मूला बन जाता है, आप तब यूज़ करोगे जब आपके पास आर की वैल्यू नहीं होगी। ये जो एन है, ये वाला एन इस एन के साथ कट ऑफ हो जाएगा, आपका जो ये फैक्टर है वो सॉल्व हो जाएगा। One plus R rate of interest आपको गिवन नहीं है, ठीक है, उसकी आपने वैल्यू को कैलकुलेट करना है। ये वन यहाँ पर प्लस हो रहा है, जब आप इसको डिवाइड करोगे फ्यूचर वैल्यू को प्रेजेंट वैल्यू के साथ और उनकी वन ओवर एंथ पावर ले लोगे तो आपके पास एक ही आंसर आएगा, ठीक है। ये वाला वन यहाँ पे प्लस हो रहा है, जब इक्वेशन की दूसरी साइड पर जाएगा तो इस वाले के आंसर में से वन को आप क्या कर दोगे, लेस कर दोगे, तो आर का आंसर आ जाएगा, ठीक है। और गर्ल्स आपको ये पता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हम यहाँ पर जो लिखते हैं वो वन से हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद लिखते हैं। जब आप न्यूमेरिकल में इसको करोगे और आपका आंसर जो है वो आ रहा होगा तो आर का जो भी आंसर आया होगा उसको आप पहले हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, तब आपका वो परसेंटेज इंटरेस्ट रेट बन जाएगा। आपके जो बुक है उसमें दो न्यूमेरिकल्स हैं ऐसे जो कि इस तरह से सॉल्व होने हैं, ठीक है, मैं आपको बता देती हूँ।